दौर चल रहा है मेरे भाई, आज के इस दौर में सफल वही इंसान होगा, सफलता की बुलंदियों तक वही पहुंचेगा जिसमें समय के अनुसार खुद को बदलने की क्षमता होगी। कोई भी व्यक्ति जो समय के अनुसार अपने आप को बदल लिया, अपने आप को अपडेट कर लिया, उसको सफलता की बुलंदियों तक पहुंचने से किस कोई रोक नहीं सकता है। आप लोग देख लीजिएगा, कोई भी संस्था हो या कोई भी व्यक्ति हो, सफल वही संस्था हुई, सफल वही व्यक्ति हुए जो समय के अनुसार अपने आप को बदल लिए। ये महात्मा गांधी, गौतम बुद्ध, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जैसे उदाहरण आप लोग देख सकते हैं इतिहास उठाकर। ये लोग सफल इसीलिए हुए क्योंकि एक समय में ये लोग अपने आप को अपडेट कर लिए, अपने आप को एक दिशा में मोड़ लिए, अपनी एक पहचान बनाने के लिए। और इसी जो है परिवर्तन के लिए आज इनको भारत में ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में जाना जाता है। आप लोग देखते होंगे कि गंदा पानी हम लोग उसी पानी को कहते हैं जिस पानी में ठहराव होता है, और बहता हुआ पानी को हम लोग कभी गंदा पानी कहते ही नहीं है। चाहे जितना उसमें गंदगी डाला जाए वो सभी को समाहित कर लेता है, एडजस्ट कर लेता है अपने आप को। हम लोग देखते हैं, अगर टेक्नोलॉजी की बात करें, जब मोबाइल का एक दौर आया था और उस समय जब नोकिया की पारी आई तो पूरे भारत में ही नहीं बल्कि पूरे विश्व में नोकिया छा गया था। इसलिए कि लगता था कि यही जो है शुरुआत किया है और पूरे अंत तक यही रहेगा। लेकिन एक समय आया उसने खुद को अपने आप को अपडेट नहीं कर पाया, अपने अंदर समय के अनुसार बदलाव नहीं कर पाया। सैमसंग ने आकर उसको जो है जो है शिफ्ट कर दिया, जो है रिप्लेस कर दिया। तो यही हाल सैमसंग का भी हुआ। उसने भी समय के अनुसार जब उतना डिमांड, जो समय का जो डिमांड है उसके हिसाब से जो डिमांड नहीं पूरा कर पाया, तो अन्य जो कंपनियां आने लगी, उसके बाद वीवो, ओप्पो, रियलमी, रेडमी, ये सब आती गई और एक दूसरे को पछाड़ती गई। हर जो कंपनी एक दूसरे को पछाड़ी वो एक नया अपडेशन लाई, इसीलिए वो जो है अपने आप को जो है आगे कर पाई। कोई भी व्यक्ति हो, कोई भी टेक्नोलॉजी हो, कोई भी संस्था हो, वो आगे तभी तक बढ़ता रहेगा और लड़ाई में तभी तक जो है बना रहेगा जब तक जो है अपने आप को अपडेट करता रहेगा। जो कोई भी अगर जिस दिन अपने आप को अपडेट नहीं कर पा रहा है, समय के अनुसार नहीं बदल पा रहा है, तो ये मान लीजिए वो पीछे ज़रूर जाएगा। भले सी सफलता की पटरी पर चढ़ गया हो, लेकिन एक समय आएगा उसका या तो ठहराव हो जाएगा या तो बैक गियर लगना तय है। क्योंकि अपडेट जो होते हैं मेरे भाई, आज के दौर में हम लोग देख सकते हैं, जैसे आज हम लोग करंट अफेयर वगैरह पढ़ते हैं तो इसमें हम लोग देखते होंगे कि करंट अफेयर आज के दौर में कोई भी एग्जाम हो, हर एक एग्जाम में करंट अफेयर का वेटेज इतना तेज़ी से बढ़ रहा है कि उसकी कोई लिमिट नहीं। हम लोग देख सकते हैं कोई भी एग्जाम बिना जो है करंट अफेयर के लगभग पूरा नहीं होगा। करंट अफेयर ही ऐसी चीज़ है, यानी करंट अफेयर इसलिए है कि वो व्यक्ति को अवेयरनेस जानना चाहता है और व्यक्ति कितना जागरूक है, व्यक्ति कितना अवेयरनेस है, व्यक्ति अपने आप को कितना अपडेट कर ले पा रहा है, इसी के जानने के लिए करंट अफेयर और ये जागरूकता संबंधी सवाल आते हैं। आजकल हम लोग देखते हैं ये जो स्टैटिक जीएस है इसको जो है कम करते जा रहा है और ये जो करंट अफेयर है और जो ये सब चीज़ें हैं ये बढ़ाते जा रहा है, सिर्फ इसलिए कि उसको ये मालूम करना है कि व्यक्ति कितना ज़्यादा जागरूक है, वो कितना ज़्यादा अपने आप को अपडेट रख पा रहा है, वो कितना ज़्यादा जो है ये सामाजिक जो है सिचुएशन से जो है जुड़ा हुआ है। तो यही चीज़ें हैं मेरे भाई, कोई भी हो जो भी समय के अनुसार अपने आप को अपडेट कर लिया वही जो है सफलता की बुलंदियों तक तो पहुंचेगा, आगे वही बढ़ेगा और जो है ये कंपटीशन की लड़ाई में वही टिका रहेगा, नहीं तो सब लोग पीछे हो जाएंगे। तो यही होता है, सबसे बड़ा जो आज के दौर में है वो अपडेट है।